अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका आपके अपने YouTube channel SKY Tech में। दोस्तों आज के वीडियो अगर आप सफ़र पर जाना चाहते हैं या फिर ऑलरेडी आप सफ़र पर हैं, दोनों सूरतों में आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस video में मैं आप लोगों को एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि अगर आप इंडिया सफ़र पर जाते हैं तो फिर आपका Tawakkalna एप्लीकेशन या फिर सेहती एप्लीकेशन बंद ही नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर बंद भी हो जाता है तो आप उसे बार बार Login कर सकेंगे। आज की इस video में मैं आप लोगों को कुछ ऐसी ट्रिक बताऊंगा और साथ ही आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि इस वक्त आपको सफ़र करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस वक्त का सफ़र करना कितना सेफ़ है या फिर सेफ़ है ही नहीं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक SKY Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस फिर आप कभी मिस ना करें। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस वक्त आप लोगों को इंडिया का सफ़र करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों इस सवाल का जवाब जानने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि दुनिया में इस वक्त कोरोना के क्या हाल चल रहे हैं। तो शुरुआत करते हैं सऊदी अरब से। तो दोस्तों अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं तो आपको ये बात पता होगी कि आज से एक हफ़्ता पहले पूरा महीना ऐसा गुजर गया है कि पूरे महीने में 50 से ज़्यादा केस आते ही नहीं थे। ठीक है, 24 घंटे में 50 से ज़्यादा केस नहीं आते थे, लेकिन इस वक्त ये आंकड़ा पार हो चुका है। इस टाइम पे रोज़ पचासी, अस्सी, सत्तर यानी कि 50 के ऊपर ही सऊदी अरब में नए केस आते हैं। अगर शॉर्ट में हम कहें तो सऊदी अरब में कोरोना धीरे धीरे बढ़ रहा है। सेम हालत यूएई की है। यूएई में भी 100 से अंदर ही केस आते थे और वहाँ भी 200 का आंकड़ा पार हो चुका है, यानी कि 24 घंटे के अंदर वहाँ भी 200 से ज़्यादा नए केस आते हैं यूएई में, यानी कि यूएई में भी Coronavirus धीरे धीरे बढ़ रहा है। और सबसे बुरी हालत है इंडिया की, क्योंकि इंडिया में Omicron वेरिएंट के 101 नए केस 11 अलग अलग स्टेट्स में आए हैं। 11 अलग अलग स्टेट्स का मतलब है पूरे इंडिया में धीरे धीरे Omicron वेरिएंट बढ़ रहा है। और Omicron वेरिएंट कितना ज़्यादा ख़तरनाक है इस बात को जानने के लिए आपको ये जानना होगा कि आज से तीन चार महीना पहले इंडिया में जो महामारी चल रही थी, एक एक दिन में एक एक लाख केस नए आ रहे थे उस टाइम पे। वो जो वेरिएंट था Coronavirus का वो डेल्टा वेरिएंट था। इंडिया में वो जो वेरिएंट उस टाइम पे चल रहा था, आप लोगों ने देखा होगा न्यूज़ में, और शमशान में जगह नहीं बची थी, कितना ज़्यादा कोरोना आ रहा था, वो डेल्टा वेरिएंट था। और ये जो Omicron वेरिएंट है ये डेल्टा वेरिएंट से सत्तर गुना ज़्यादा तेज़ी से फैलता है। जी हाँ दोस्तों, इसके ऊपर पूरी एक स्टडी हुई है। स्टडी में पाया गया है कि Omicron वेरिएंट डेल्टा वेरिएंट से सत्तर गुना ज़्यादा तेज़ी से फैलता है, यानी कि इंडिया में हर रोज़ ये डबल हो जा रहा है, दस से बीस, बीस से चालीस होता जा रहा है। ठीक है, तो इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त इंडिया का सफ़र करना सेफ़ नहीं है। अगर आपको कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, कोई ज़्यादा इमरजेंसी नहीं है, तो फिर आप इंडिया का सफ़र करने से बचें। और अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि अगर Coronavirus नहीं घटता है तो क्या हम सफ़र पर जाएं ही ना? तो आप बिल्कुल सफ़र कीजिए, लेकिन अपने रिस्क के ऊपर। मेरा काम था बताना कि इस वक्त सफ़र करना ज़्यादा सेफ़ नहीं है। अगर आपको ज़्यादा इमरजेंसी है तो आप सफ़र पर जा सकते हैं और वापस भी आ सकते हैं, क्योंकि अभी ऐसा कोई रूल नहीं है कि अगर आप सऊदी अरब में दो डोज़ लेते हैं तो आप डायरेक्ट नहीं आ सकते हैं। अभी फ़िलहाल आप आराम से सऊदी अरब का सफ़र कर सकते हैं। अगर आपने सऊदी अरब में दो डोज़ कंप्लीट किए हैं तो फ़िलहाल अभी आपको कोई परेशानी नहीं होगी। और दोस्तों अब बात आती है बूस्टर डोज़ वाली। काफ़ी सारे लोगों का सवाल है कि क्या वो बिना बूस्टर डोज के सफ़र पर नहीं जा सकते हैं या फिर सफ़र अगर चले गए हैं तो क्या वो वापस आ सकते हैं। तो इसको मैं डिटेल में मैं आप लोगों को समझाता हूँ। दोस्तों अगर आप इस वक्त इन सऊदी अरब में हैं और अगर आप सफ़र पर जाते हैं और फरवरी में आपको आठ महीना गुजर जाता है आपको सेकेंड डोज लिए हुए, तो फिर आपका इम्यून स्टेटस तो कैंसिल हो जाएगा। तो आप लिटरली ये सोचिए कि अगर आपका इम्यून स्टेटस कैंसिल हो गया है तो हो सकता है फरवरी में एक ऐसा कानून भी आ जाए कि अगर आपका इम्यून स्टेटस कैंसिल हो गया है, आपने बूस्टर डोज नहीं लिया है, तो फिर आपको सऊदी अरब में तीन दिन का या फिर पाँच दिन का क्वारंटाइन होना पड़ेगा। ऐसा रूल आ सकता है, अभी आया नहीं है, ठीक है, अभी ऐसा कोई रूल नहीं है। अभी तो फ़िलहाल वही रूल है कि अगर आपने सऊदी अरब में दो, दो डोज कंप्लीट किए हैं तो आप डायरेक्ट सफ़र कीजिए, आपका कोई क्वारंटाइन नहीं होगा। लेकिन इसी बीच एक अच्छी खबर ये भी है कि जो ई सर्विस है, सऊदी अरब की ई सर्विस, उसमें तीसरा डोज अपलोड करने का ऑप्शन आ गया है। यानी कि अगर आप लोगों को ठीक से समझाएं तो बात यह है कि आप इंडिया में भी बूस्टर डोज कंप्लीट करके अपना Tawakkalna एप्लीकेशन इम्यून रख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये है कि अभी भी सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने सिर्फ और सिर्फ फाइज़र और मॉडर्ना को ही as a booster dose approve किया है और इंडिया में अभी बूस्टर डोज यानी कि फाइज़र और मॉडर्ना अवेलेबल नहीं है। अगर सऊदी अरब की गवर्नमेंट एस्ट्राजेनेका को भी as a booster dose approve करती है तो फिर आप इंडिया में भी बूस्टर डोज ले सकेंगे और आपके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि फरवरी में इम्यून स्टेटस कैंसिल होगा या जनवरी में। आप सफ़र पर जाइए, इंडिया में बूस्टर डोज कंप्लीट कीजिए, उसे आप ई सर्विस पर अपलोड करके अपना Tawakkalna एप्लीकेशन इम्यून रख सकते हैं। और दोस्तों अब हम बात करते हैं कि एक भाई हैं जिन्होंने कमेंट में पूछा है कि उनका एक दोस्त इंडिया में सफ़र पर गया है सऊदी अरब में दो डोज कंप्लीट करने के बाद में, लेकिन इंडिया में उसका Tawakkalna एप्लीकेशन बंद हो गया है और जो ट्रैवल एजेंट है वो हेल्थ पासपोर्ट मांग रहा है टिकट देने के लिए। तो दोस्तों ये बात तो सच है कि दिल्ली का जो एयरपोर्ट है वहाँ पर सऊदी का वैक्सीन सर्टिफिकेट देख रहे हैं, सेहती एप्लीकेशन वाला वैक्सीन सर्टिफिकेट चेक करते हैं। अब वो आप चाहे हेल्थ पासपोर्ट दिखाइए चाहे सेहती का सर्टिफिकेट दिखाइए, लेकिन दोनों में से एक आपको दिल्ली के एयरपोर्ट के ऊपर दिखाना होगा। तो उसके लिए सबसे आसान तरीका यही है कि आप सऊदी अरब से जब जाएं उससे पहले ही आपको अपने सर्टिफिकेट को एक फ़ाइल में पहले से ही प्रिंट आउट निकलवा के रख लेना है, ताकि आप जब वापस आने लगे तो आपके पास कागज़ के तौर पर या फिर प्रूफ के तौर पर ये रहे कि आपने सऊदी अरब में दो वैक्सीन कंप्लीट की हैं। लेकिन अगर आपके पास है ही नहीं कोई प्रूफ तो फिर आपको प्रॉब्लम तो होगी ही। ये बात तो कंफर्म है कि अगर आपने दो डोज सऊदी अरब में लिए थे लेकिन आपके पास कोई प्रूफ ही नहीं है इंडिया में दिखाने के लिए, तो फिर आपको प्रॉब्लम तो होगी। अच्छा, तो अब बात कर लेते हैं कि आखिर हम ऐसा क्या करें कि इंडिया जाने के बाद Tawakkalna एप्लीकेशन बंद ही ना हो, और अगर बंद भी हो जाए तो उसे हम बार बार लॉगिन कर सकें। तो दोस्तों ऐसा करने के लिए आप एक बहुत ही आसान तरीका अपना सकते हैं। आपको करना क्या होगा कि जो आपका अबशर वाला सिम है जिसके ऊपर Tawakkalna और सेहती बना हुआ है, उस सिम के ऊपर आप जाते टाइम 20 या 50 रुपए का एक रिचार्ज करवाइए और उस सिम को निकाल कर अपने रूम पार्टनर को या फिर अपने कोई रिलेशन वाले को या फिर जो भी आपके साथ रहता है उसको दे दीजिए। वो अपने मोबाइल में डाल के रखेगा उसको। आजकल सभी के पास 2-3 मोबाइल हैं। अगर वो आपके सिम को यहाँ पर डाल के रखता है तो सिम बंद होने के चांसेस ना के बराबर हैं, क्योंकि इंडिया जाने के बाद रिचार्ज नहीं हो पाता है और नेटवर्क भी नहीं मिलते हैं, इसीलिए आउट ऑफ कंट्री होता है तो सिम बंद हो जाता है। लेकिन अगर आप सऊदी अरब में हैं और उसको नेटवर्क मिलता रहेगा तो सिम बंद होने के चांसेस ना के बराबर रहते हैं। जब भी इंडिया में आपका Tawakkalna एप्लीकेशन लॉग आउट होता है या फिर अनइंस्टॉल होता है, कुछ भी होए, आप दोबारा से उसको लॉगिन कर सकते हैं, पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, सेहती भी बना सकते हैं, Tawakkalna भी चला सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं अगर आपका सिम सऊदी अरब में ऑन रहता है, चालू रहता है तो। ये एक सबसे आसान तरीका है। और दूसरा तरीका वो तो है ही कि आप अपने सारे सर्टिफिकेट को प्रिंट आउट निकलवा के एक फ़ाइल में रख के आप इंडिया चले जाइए और आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये बात तो समझ में आ गई होगी कि आप लोगों को अपना Tawakkalna एप्लीकेशन कैसे सेफ रखना है या फिर आपको इस वक्त सफ़र जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारा हौसला बढ़ सके, और चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक में। अगर आपका कोई सवाल है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, good bye and take care.